हेलो एवरिवन आप सबका वांग्शान बबल में फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है चलिए मैरेट स्ट्रेंजर्स के पार्ट 112 को शुरू करते हैं अब तक हमने देखा था इबो सभी के लिए हपी मेर लाने के लिए गया था और तभी वहां काउंडर पर खड़ी हुआ इबो ने मुड़कर जान की तरफ देखा और पूछा हस्बंड आप यह क्या कर रहे हो जान ने इबो के गाल पर किस करते हुए कहा गगा तुम्हें मिस कर रहे थे इसलिए आगे इबो इबात सुनकर प्लेश करने लगा उसने कहा गगा बस कुछी मिनिट हुए है तो जान ने चगल करते हुए कहा मैं तुम्हें हर सेकेंड मिस करता हूँ फिर तुमसे धूर के से रहे पाऊँगा सुनकर इबो ने जान की चिस्ट पर अलग्ले से पन्च करते हुए कहा हजबंड जान ने चगल करके खहा ठीक है अब नहीं चड़ाऊंगा अच्छा तुमने और्डर प्लेस किया तब इबो ने मुड़कर तुरंत उस लड़की की दरफ देखा और पूछा क्या आपने मेरा ओर्डर ले लिया जान के आने से इबो लड़की पहले ही जोग गई थी वो अफ़कलाते हुए बोले यस सर इबो ने जान की दरफ देखकर पूछा कुछ और पिनी के लिए चाहिए हस्बंड तो जान ने समयल के साथ जवाब दिया जो भी आपको पसंद हो मेरे रॉयल हाइनस एबो ने चकल करके कुछ और चीज़े आड़ कर दी कैशर ने इबो को बिल दिया और एबो ने उसे बिना देखे ही बस अपना वॉलट निकाल कर पेकिया और फिर जान के तरफ देखर बोला अब वो दोनों अपने सीट पर वापस आ गए इबो अब जान को बहुत चड़ा रहा था क्योंकि जान को छोटे छोटे गेम्स के बारे में बिल्कुल भी नॉलज नहीं था जैसे बंपी कार गया जान दो इबो से इसलिए एगरी कर गया था क्योंकि ये फास्ट वाली राइड नहीं थी लेकिन जब भी इबो से उसे अलग होना पड़ा उसका मुझ फिर से लड़क गया क्योंकि अंदर जाते ही इबो ने फट से जाकर अपनी पसंदीदा कार चूस भी कि उसके कलर के हिसाब से उसमें जाकर बैट गया और फिर जान को आने के लिए कहा अब जान के पस कोई और आप्शन नहीं था वो पिजाकर बैट गया अपने बॉडिगार्स के साथ जिसके साथ ही जान के स्ट्रॉगल का एक और राउंड शुरू हो गया अब इबो हसते वे जान को चुड़ा रहा था कितना लाज़ी ओल्ड मैन है इसे तो मंपी का ट्राविप भी नहीं आता इसके लिए तो हर चीज स्ट्रॉगल होती है एबो किल किला कर हस रहा था तो जान भी और जान का बिल्कुल भिमन नहीं था कि एबो की हसी में कोई रिकावट डाले पर तब एबो की नजर सामने वाले स्क्रीन पर गई जहां पर उनका निमबर आ गया था तो उसने तुरें जहान से कहा कगर हमारा टोना गया है और आपको मेरा हाथ बटाना है क्योंकि ये और्टर्स बहुत जादा है जहान ने स्मैल करके कहा ओके लव अब जहान इबो के साथ साथ ही काउंटर पर पहुंचा क्योंकि वो नहीं चाहता वो काउंटर गर्ल फिर से एक बार उसके हजबन को अंकमफोटेबल करें अब उसने आगे बढ़कर काउंटर गर्ल से ट्रेस खुद ली फिर इबो के हाथ में धमाई दोनों ने अब सभी को हैपी मिल माटा उसके बाद खुद का हैपी मिल लेकर फो पैट गया इबो ने त जान के हाथ से बनी शींग लिया और अपना टाइ जान के हाथ में पकड़ा दिया जान ने कहा ऐसा क्यों किया तो एबो ने रहां हमेशा हमेशाद के पास रहें क्या मतलब जान ने आक्यों पास ने कहाँ को ओ डान लेकर आप बनी हो ना जान ने तू एब्रह deg को को constante उसे में बूला आप ओल्ड मैन हो जहन का मूत उरंद बंद और इवो ने चकल करते हुए कहा आप ओल्ड बनी हो तो मेरे ओल्ड बनी मैं लायन हूं इसलिए मैं आपका टॉय अपने पास रख रहा हूं और अब मेरा आपको दे रहा हूं ताकि जब भी हम एक दूसरे से दूर हो तब इन टॉइस को दिखकर हमें एक दूसरे के पास होने का ऐसास हो फिर उसने अपना टॉय जान के सामने पकड़ते हुए कहा तो क्या मिस्टर सेन मेरा ये पार्ट अपने साथ रखना चाहेंगे जान का दिल तो फार्म से भर गया उसने तुरंद फूलायन लेते हुए कहा हां पिलकल जान ने भी सामने पड़ा बनी टॉय इवो के सामने पकड़ते हुए कहा तो क्या मिस्टर शाव वांग मेरा पार्ट अपने साथ रखना चाहेंगे जान के नोट करके कहा हां पिलकल ऐसा लग रहा था तो नो अपने टॉइस नहीं बलकि अपना दिल एक दू करते हैं इवो इवो मुस्कुरा दिया तो जान ने उसके फोरेट पर किस करके कहा तो क्या हम खाना खाये फिर उसके गाल पर अपना धंफिरा देवे बूला सब लोग हमारा ही इंतिजार कर रहे हैं अब जाके इवो की नजरे अपने आस पास गई जहां सारे बाड़िगार सर जुका के बैठे थे शर्म के मारे इवो का इतना बुरा हाल हुआ कि उसी लगा कि टूब मरे तब जान ने कहा तो में शर्माने की जरूरत नहीं है यहां किसे ने कुछ नहीं देखा तो इवो ने जान को घूर कर देखा तो जान ने मुस्कुरा कर कहा इतने प्यारे चेह पर ऐसा घुस्सर ठीक नहीं लगता अब इवो इसका जवाब देने ही वाला था तभी जान ने इवो का बर्गर अंड्राइब किया और उसके मुझ की सामने पगड़ते हुए पूला इसे खाव लो वैसे तो इवो का जान को मारने का दिल कर रहा था पर उसका बर्गर इस बा आप सब भी अपना खाणा शुरू करो कुछ मिनट बाद इवो ने नोटिस किया जान खाना नहीं खा रहा है तो उसने तुरंत जान की दिलो तेखा जान ने पूचा क्या हुआ लोग तो इवो ने कहा आप क्यों नहीं खाना खा रहे हू ओल्लाइन जान ये जान ने कहा रह इबो ने पूछा टेस्टी है तो जान ने कहा यस लाव इबो ने कहा तो फिर एक और बाइट लो इस बार कलते से जान ने कुछ बड़ा बाइट लिया जिससे उसके दोनों गाल फूल गए तो इबो खुद को रोग नहीं पाया उसने बस फोन निकाला और जान को पुकारा जान ने चौंकर तुरंट इबो की दरफ देखा तो इबो ने फोटो क्लिक किया फिर जान को दिखाते हुए बोला मेरे आंटी कोल्ड मैं कितने क्यूट है ना जान की आँखे बड़ी- हो गई थी और अगले ही पल उसे एंबरेस्मेंट फिल होने लगा उसने तुरंट इबो से कहा इसे डिलीट करो तो इबो ने कहा बिलकुल नहीं उल्टा उसने तो उस फोटो के कुछ कॉपी बनाए और एक अलग से फोल्डर बनाया मेरा क्योट ओल्ड बनी रिसेंट फोट कियों तो इब ने कहा ये फोटो तो मैं अपने फोट सर्कल में दिखाऊंगा सभी को पता होना चाहिए बोबो का हजबन कितना क्यूट है अचानक से इसान का दिल पड़ी तेजी से दड़कने लगा ये वह अपने फोटो सर्कल में जहान की फोटो दिखाने वाला है मतलब जल थी ये उपनली अनॉंस भी कर सकता है कि वो जान को विलाउंग करता है एक पल के लिए तो उसे इसा लगने लगा कि आज अगर इसी वक्त उसे मौत बहा जाए तो भी उसे कोई गम नहीं होगा पर तभी उसे अपने गाल पर इबो का हाथ में सुस्वा वो अपने ख्या जान ने मुश्करा कर पूछा तुम चबिगों कसे भी प्यार करोगे तो इबोने कहा यॉप जान इसका जवाब दे इसे पिले इबोने कहा और पता है क्या जान ने पूछा तो इबोने कहा ये तो विन-विन सिच्वेशन होगी जान को कुछ समझ नहीं आया तो वो बस टे आपको नहीं लगता जब इबोबो को चब इगा का मिलने चाहिए। एक्चली जब इबोबो ने जाला चॉकलिट खाने से मना कर दिया था तब जान ने उसे कहा था कि इबो चब भी भी हो जाए तब भी जान को वो बहुत पसंद आएगा। और इबोबो अभी यही बात जान को सुना रहा था जान इस बात पर हसते हुए बोला ठीक है मैं लव लेहार तो यबोने स्माइल करके कहा फिर तो आपको और खाना चाहिए। जाने पे बरगर उठाते हुए कहा फिर तो डीडी को भी ऐसा ही करना चाहिए। जिसके साथ ही वो दोने एक दूसरे को खिलाने लगे, साथ में किर किला कर हसने भी लगे, उनका खाना खतम हुआ तो यबोने अपने बोड़ी अर्स की दुर्स की तरव देखा और पूछा, सब्हे को अपने टॉयज मिल गए, सब्हें ने हाँ मेजवश जवाब दिया, तो यबोने खाओ, तो दिखाओ, सब्हे ने अप इबो का आवास लगाई, वो सर, इबो ने जॉन की तरफ देकर पूछा, क्या हो जॉन दगा, जॉन ने फिर से लेले की तरफ देखा, जैसे वो अभी ये सोच रहा हो, कि उसे आगे बात करनी चाहिए या नहीं, इबो ने फिर से गहा, बताईये जॉन दगा, फिर इबो ने लिले की तरफ देखकर पूज़ा आप तुन्वे क्या बात कर रहे हो तभि जान ने हमें से इनुक्त करकर कहा सर हमारे पास अब के लिए कुछ है तो ईवा ने तरंद पूझा और वो क्या है जान ने जान की तरफ देखा और पर्मिशन मिलने के बात इबो से पूझा क्या हम आपको दिखाएं इबो ने कहा हाँ तो लेले कहा हम अभी लेकर आते हैं जान और लेले चले गए तो इबो ने मुड़कर जान के तरफ दिखा जान ने कहा मुझे कुछ भी नहीं पता इवोनि अपने ब्रहम मास्तर का इस्टमाल किया उसका पौट पप्याइस पर जान नहीं पेखला क्योंकि वो इवो का सप्ठ्राइज खराब नहीं करना चाहता था जान को पिगलत RNA देखकर इवो इर्लटेट हो गया था वो जान को बुकारना चाहता था पर तब ही जॉन और लेले वापस आ गए उन्होंने टेबल पर एक बॉक्स रखा विबोने पूछा इसमें क्या है तो जॉन ने कहा सर ये इतना expensive और wonderful नहीं है उसने पीछे के security टीम की तरफ देखते हुए कहा ये हमारी तरफ से accept कर लीजे हम आपके लिए cake लेकर आये है cake देखकर इबो कि आँखे excitement में चमक गई थी फिर भी उसने अपना चेहरा सामाने रखते हुए कहा तक आप सही कह रहे हो cake इतना ज़्यादा expensive नहीं है जॉन और लेले बिल्कुल चुप रहे गए मानो परिशान हो गए थे तब इबो ने कहा क्योंकि ये दुनिया का best cake है और ये priceless है क्योंकि इसमें आपका प्यार चलक रहा है respect चलक रही है जॉन और लेले के चेहरे के मुस्कराहट वापस आ गई उन्होंने मुस्करा कर कहा हमें बहुत खुशी है ये आपका पसंद आया बोसर एक्शली इबो के लिए कौन सा केकलाना है इस पर इन सब के बीच में बहुत बड़ी डिबेट हुई थी और आखिरकार उन्होंने ये टीजाइन सेलेट किया था और ये इबो को पसंद नहीं आये ये सोचकर ही उनकी जान हलक में आ गई थी लेकिन अब वो सब भी रिलाक्स हो गए थे ये सारी स्टोरी लेले ने इबो को सुनाई तो इबो ने हस्ते हुए कहा ये तो बहुत अमेजिंग है गाईस अमेजिंग कैसे हुआ उनसान ने पूछा जो ये सारा ट्रामा देख रहा था तो इबो ने जान की तरफ मूट कर कहा ये बड़े बड़े मुश्टंडे मेरी एक रियाक्शन की वज़े से इतने डर गए थे ये अमेजिंग है सबी लोग एंपरस हो गए तो इबो ने कहा तो चलो इसे कट करते है शौरला उन जान ने कहा इबो ने केक कट किया और पहला पीस जान को खिलाया जौन ने उनके फोटो खिछे अब वो काफी रैंडम चीज़ों पर बात करने लगे मतलब जान और इबो बाकि सारे लोग उनकी बाते को और से सुन रहे थे तब जान का फोन बजा इबो की बात वीच में कट गई तो वो इरिडेट हो गया पर बीटे पर के साथ जान के चेहरे की स्माइल पड़ी और इबो के माते की शिकर जान को स्माइल करते देख इबो क्यूरियस हो गया उसने पूछा क्या हुआ उल्टमान एक सेकेंड इबो इबो अब जान के बात का इंतिजार करने लगा जान वापस से फोन में बिजी हो गया असल में वो फोन पर कुछ सर्च कर रहा था तब ही उसे एक आर्टिकल मिला और उसने वो इबो को दिखाया जिसमें हेडलाइन सारे ही थी शाओ इंडस्ट्रीज ने चाइना का सबसे लार्जस्ट लेगो वेर हाउस एक्वाइर कर लिया है मतलब अब से शाओ इंडस्ट्रीज चाइना में उत्पाद हो रहे 60% लेगो खिलोनों की ओनर बन चुकी है अभी मिस्टर लिव हाइकवान कंपनी की तरफ से रिप्रेजन्टिव के रूप में जर्नलिस्ट को जवाब दे रहे थे और जर्नलिस्ट उनसे सवाल पूछ रहे थे कि कब से इस बीज़ी सीयो को खेलने के लिए टाइम मिला और वो लेगो में इंटरेस्ट कब से लेने लगे इस सब देखकर इबोने चौक का जहार की तरफ देखा तो जहार ने कहा तुम्हें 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 तुम्ह हसे या रोए एक तो उसे बहुत खुशे हो रही थी कि उसका ओल्ड मैन उसके लिए कुछ भी कर सकता है और दूसरा उसे अपने ओल्ड मैन का मारने का मन कर रहा था क्योंकि उसे पता भी नहीं है कि उसने कितना सारा पैसा वेस्ट कर दिया ईबो के एकस्प्रिशन दे कर जानने कहा पैसा मैटर नहीं करता लाव इस से पहले कि ईबो कुछ बोले जानने कहा इस पर एक सेल लगे गा तो इस से दस गुना प्रोफिٹ होगा ईबो का मुख खुला का खुला रह कहा उसने जान की तरफ देखा तो जान ने उसके नाप पर गूप करते हुए कहा ये भी तो विन विन सिच्वेशन ही है ना कैसे इबो ने पूझा तो जान ने कहा मेरी हजबन को अपने पसंदीदा लेगोस मिल जाएंगे और मेरा बिसनेस भी एक्सपांड होगा वैसे मेरे लिए पहला रिजन जादा जरूरी है बढ़िया है ना जान ने इबो की तरफ देखकर पूझा तो इबो ने बस सर हिलाया कहा हाँ जान ने पूझा तुम्हें अपने बड़े के प्रसंदा आया तो इबो ने हां कहते हुए कहा पर दोबरा इतना पैसा मत खरश करना ठीक है स्वीटार्ट जान बोला फिर इब जान ने आप सही होगा पर मैं पूरा दिन यहीं भी पिताना नहीं चाहता अब सान ने उठकर इबो के सामने हाथ रखा और कहां तो तुम और जाना चाहते हो इबा ने भी जान का हाथ पकर लिया और उठकर बोला ho пог नहीं भी जब तक आप मेरे साथ हो अब सभी लोग अमिज्मिन पर्क से बाहर आए कि वो थोड़ा सा धका हुआ लग रहा था तो जानी पूछा वो तुम ट्राइव करना चाहते हो यह वो ने कहा नहीं आप भी करो जानी कहा ठीक है दोपहर के डाही बच रहे थे जब सेन की क पार पीछे के दो सेकृर्टीघास के साथ एरिनबर्ग में बनी सेन होटेल की तरफ चलने लगी पर होटिल का सामने का एरिया चोड़ कर वो पीछे के एरिया की तरफ चली गई जो की पॉसनल एरिया था वहां पहुष कर जानी अपने हस्बंड की तरफ देखा जो एक और ज़ान ने अपना फोट निकाला रची भर के ईवकी फोटो ज़निकाली फिर इवके फॉरहंड पर किस किया और कहा उचजाव मोने राटच के लोड़ किस किया और हम पहुंश गये एव बो में डिस्टरब होने से कुढ़ और राया एवके गाल पर किस किया माते पर किस किया और कहा उट जाओ बेबी हम पहुँच गए है अब फाइनली इबो ने आँखे खुली और बाहर देखने लगा वहाँ पर बहुत हर्याली थी यह देखकर इबो ने पूछा हम कहा है क्योंकि वो उनका एडिनबर्ग का घर तो नहीं था अफजान खुला हीबो के साइट पर गया उसके लिए दर्वाज़ा खुला हीबो के सामने हाथ पकड़ा क्योंका अनकलै कर से जान ने कहां good afternoon मिस्टर पैर्टिक एबो चुप चुप साथ खड़ा था इधर मिस्टर पैर्टिक पहली बार जान कि साथ किसी को देख रहे थे तो जान ने उन दोनों को मिलाते होए गहा एबो इनसे मिलो ये हैं मिस्टर। पैर्टिक हमारे होटल के चीप एकस City ओ फिर उसने मिस्टर पैटरिक के तरफ दे कर कहा मिस्टर पैटरिक यह है मेरा हस्बन जान कर बहुत बड़ा जटका लगा कि जान अलड़ी मारड है पर उसने अपने आपको संभालते हुए तुरंट बो करके कहा गुड आफटरनेंट मिस्टर वशावां हेलो इबो ने स्माइल करके कहा तो जान ने पूछा सब तयार है मिस्टर पैटरिक तो पैटरिक ने जवाब दिया यसर तो चलो चलते हैं जान ने कहा और इबो को लेकर मिस्टर पैटरिक के साथ आगे बढ़ने लगा इबो ने पूछा हम कहां जा रहेगा जान ने तब भी जवाब नहीं दिया बस इतना कहा कि तुम जल्दी समझ जाओगे अब इबो ने चुप चाप जान के साथ चलना शुरू किया कुछ ही देर बाद वो दोनों ऐसे जगर पहुंचे जहां पहुंच कर इबो की आँखे बड़ी बड़ी हो गई क्योंकि वहाँ सामने एक परस्नल चौपर खड़ा था ये इबो ने चौक कर पूछा तो जान ने समयल के साथ कहा तुम तो ऐसी डेट चाते थे ना तो चलो फिर चलते हैं इबो का दिल तो गार्डन गार्डन हो चुका था पर तब भी उसके दिल में एक सवाल था उसने तुरंट जहान से पूछा हम कहां जा रहे है ओल्ड मैन तो जहान ने कहा पैरिस इबो ने शौक होकर जहान से पूछा आप मजाख कर रहे हैं हुसीन शौजान जहान ने इबो के नाप पर गूप करते हुए कहा और तुम्हें ऐसा क्यों लग रहा है कि मैं तुम्हारे सब मजाख करूँगा आज के लिए बस इतना ही आपसे जल्द मिलती हूँ ते तक लिए अपना ख्याल रखे वीडियो बसंद आया हो तो लाइक शेर और कमेंट कर दीजे और हाँ अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर दीजे और पांक्शन बबल में खुश रहिए थैंक यू